नमस्कार दोस्तों मैं हूं पुलकित महांन सिंगला स्वागत है आपका हमारे शेल में दोस्तों आज हमें स्विश्वें बात करेंगे कि क्या कोई ऐसा इतर है जिससे बूत प्रेत आकर्शित ना हो दोस्तों कोई भी ऐसा इतर इस दुनिया में नहीं है जिससे बूत प्रेत होती है और सुगंध अपने आप में एक एर एलिमेंट कहलाती है उसका जो पदार्थ है सुगंध का बले ही आप उसको किसी ना किसी लिकुड उसमें होता है वो चाहिए वो गुलाब का इतर हो या आप जनरल परफ्यूम की आप बात करते हो तो उसमें अलकॉहल मिक्स होता है या फिर कोई बहुती oramaर्जनल भी हो कि आपने गुलाब का इतर यूज कर रहे हो जैसमीन का कर रहे हो या परफ्यूम परफूम है परफ्यूम अच्छा को एस दोनों में महइक तैसे वो फूलों से निकलती है हवा जो चलती है साथ में वह रवी हुप की घीचती लहती है इसी तरीके आप अपने शरीर लगा लेते हैं कोई भी सुगंध जब हमारे उपर आप चारों तरफ हवा हम पड़ती है तो हवा कुछ न कुछ उसके करण अपने साथ ले जाती है और क्योंकि भूत प्रेथ वाई वी ये तनियानी की हवा के ही जंतु कहलाते हैं इनके अंदर जो वायू तत्व है वो काफी अच्छी मात्रा में होता है इस वज़े से सुगंद का आभास होना और सुगंद के प्रती आकर्शन होना स्वाभाविक है तो आप कोई भी इतर अगर बहुत या परफ्यूम बहुत ही एक्सेस में लगाएंगे चाहिए डियो कहलो आप नॉर्मल उसमें लगाते हो सही अब कई लोग हम देखते हैं इतना जादा लगा रखा होता है परफ्यूम इतर के आपका दम गुठने लगता है बैठ नहीं पाते हैं उनके साथ पता नहीं कैसे सर्वाइब कर रहे होते हैं और कुछ लगाते हैं थोड़ा सा लगाते ह और कुछ होते हैं कि नॉर्मल लगाते हैं कि हां लगाया है पर उसकी महक उनको अपने तक ही महसूस हो रही है या बहुत जुर्वारों जो बिल्कुली कोई क्लोज आके बैठा है तो अदरवाइस नहीं तो आप उसको मॉडरेट कॉंटिटी में लगाएं सही मात्रा में ल लगाके जा रहे हो वीरानों में जा रहे हो पर्फिम लगाके जा रहे हो देर रात को जंगल से गुजर रहे हो कोई ऐसे हॉंटेट जगे से गुजर रहे हो किसी पर्टिकुलर हाइवे पर लगाके जा रहे हो तो आप अकर्शित करोगे मंदिरों में जा रहे हो खुब पर सकती हैं जो उपासना करने आई हो क्योंकि आत्माओं के ऊपर कोई बंदन नहीं होता क्या मंदिर में नहीं जा सकते हैं इश्वर के लिए वो भी उनी के बच्चे हैं हम शरीर धारी आत्मा हैं वो बिना शरीर वाली है इश्वर की नजर में सब एक हैं तो अगर वो किसी में जलते मिजाज बदलते देर नहीं लगती कि खुष्ऴु आ रही कहां से आरी इसम से हारी Android तो बड़ी है लगाती है कितना अच्छा खाती होगी कितनी सुन्द रहे लात में आयसे वी पहले तो लोग नहाते खुब अच्छे तरीके से होते थे कि उन्हें जुरत ही नहीं पड़ती थी पर आज के वक्त में लोग नहाते कम हैं इतर जादा परफ्यूम जादा पूथते हैं तो वहीं पर काम खराब होता है पसीने की बदबूत दमाने के लिए आप अच्छे से न आलो तो आपके अंदर से स्मेल आईगी लीनि और लिमिटीड क्वांटेटी में आप लगाईए दाकि किसी भी तरीके की ऐसी परनॉमल शक्ती को आप अकर्षित नग करे हैं शमशान में जा रहे हैं किसी कि संसकार में जा रहे हैं बच्चा होने में जा लगाना है अवाइड कीजे लगाना घर में भी डेथ होई है किसी की आपके तो भी नहां दो के इतर मत लगाईए और इसके लावद शादी पार्टियों में कम से कम लगाके जाहिए जितना सिंबल रहेंगे उतना आपके लिए अच्छा और जो प्रेतर होगी है इनके लिए हमेशा ही वर्जित होता है कि ये परफ्यूम ना लगाएं किसी भी तरीकी का पर्फ्यूम इतर डियो ना लगाएं मैं बार बार समझाने का प्रयास करता हूँ कि सावधानी रखोगे परहेज करोगे तो बचे रहोगे क्योंकि प्रेतरोगियों का शरीर पहले ही जूटा हो या ऐसी जो बिल्कुल लेगेटिव सोल होती हैं, डेमॉनिक एनर्जी होती हैं, जिनको खुश्बू पसंद नहीं, जिनको बदबू पसंद है, तो हो सकता है कि आप खुश्बू इस्तमाल करो या कुछ करो तो उन्हें ना भाय, पर अगर वो आपसे चिपट गई हैं, तो व उपने आप भी आपकी आदत छोड़ा देंगी खुश्बू के, आपका मनी करेगा ना नहने का, गंदा रहने का, पसीने की बदबू आती रहेगी शरी में से, निचले भाग से बदबू आती रहेगी, क्या ही क्या ही महिने हो जाएंगे, आपके अंदर से ऐसी गंद आपको उसी गंद में आनन्द आएगा, तो अपने आप भी आपको ट्रांस्फॉर्म कर देंगे, पर उसका आकर्शन इतर से भी हो सकता है, किसी भी नेगेटिव ए डेमॉनिक सोल का, क्योंकि ये इन्वाइटिंग चीज़ हैं, इतर पर्फिम क्यों बनाएगा है, हजबें लगा रही है, या पती लगा रहा है, ताकि एक दूसरे के प्रती आकर्शन बढ़े, या दिन में आप साथ बैठे हो, या कोई आपका अपना पर्सनल वो है, इंगेजमेंट, उसमें आप कर रहे हो, लोगों ने धीरे-दीरे ये कर दिया कि नहीं है, दुनिया को दिखाना सजक होके चले हैं, तो बचाव हो गई होगा, बिल्कुली बेवकुफिया करेंगे कि पूरी इतर की दुकान बन के चल रहे हो, परफ्यूम पोत के चल रहे हो, डियो पोत के चल रहे हो, तो वाजिब है, ऐसी चीज़ें आकर्शित होती ही होती है, और अगर आपकी आत्मिक शक्ती कमजोर है, आपके पित्रों का साथ नहीं है आपके पास, घर में पूजापाट नहीं होता, किसी भी तरीके से आप रिलिजिस नहीं हो, या आपके अंदर आत्मिक बन नहीं है, तो हो सकता है ऐसी चीज़ें, आपके शेर में आजाएं, या आपका जीवन भी एक या प्रारवद में लिखा है भूत प्रेतों का संकट आना तो माध्यम यह चीज़े बन जाती है कि आपने बहुत सारा पर्फिम लगाया पहुंच गए जी शमिशान किसी की डेथ में नहादों के तयारों के आगे कोई चीज साथ तो पता लगता नहीं है बेवकुफियां लो तो आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो इसी तरह सुनते रहें प्यार देतरी सब्सक्राइब कीज़े चैनल को ताकि आपको पर लोकिक और अध्यात्मिक दुनिया का ग्यान मिलता रहें अगर आप किसी भी नेगेटिवटी से परिशान है कोई भी ब्लैक मैजिक आप पर करता है तो हमारी दुनी मंगाईए घर में जलाइए हर तरीके का संकट दूर होगा सुपर प्लाटिनम दुनी या सुपर स्पेशल एक्स्ट्रा या सुपर गोल्ड काम बनने लगेंगे लक्षमी की प्रापती होगी वास्तु दोश खतम हो जाएगा नजर दोश ट में आपको डिटेल्स मिल जाएगी मैं हूँ आपका दोस्त पिलकित महुन सिंगला